पावागढ़ के अंदर जो काली मंदिर है वहाँ पर जैन तीर्थंकरों की मूर्तियाँ लगी हुई थी, जिन्हें वहाँ के ट्रस्ट ने जैन समाज को विश्वास में लिए बिना, उनसे वार्ता किए बिना, उनको सूचित किए बिना वहाँ से वो प्रतिमाएं हटा दी। उसके बाद से जैन समाज आक्रोशित है और ट्रस्ट का ये कहना है कि भाई हम यहाँ पे कोई जीर्णोद्धार करवा रहे थे, सीढ़ियों को कहीं शिफ्ट कर रहे थे। हो सकता है कर रहे हो, लेकिन उनको जैन समाज से परमिशन लेनी चाहिए थी या उनको कम से कम सूचना करनी चाहिए थी, उनको विश्वास में लेना चाहिए था, लेकिन कुछ भी नहीं किया गया और उन्होंने सीधी कार्रवाई करके वो मूर्तियाँ हटा दी गई। उसके बाद से जैन समाज आक्रोशित है और जैन समाज का साथ देने के लिए वहाँ की जो करणी सेना की जो स्थानीय इकाई के लोग थे वो भी पहुँच गए और उसके बाद से देश भर के जितने भी क्षत्रिय संगठन हैं वो जैन समाज के पक्ष में आंदोलन पर उतर आए हैं। और इसी का दबाव कहिए या इसका असर कहिए प्रशासन के ऊपर कि जब से क्षत्रिय संगठन आए उसके बाद प्रशासन भी हरकत में आया और उन्होंने जैन समाज को आश्वस्त किया है कि आपकी जो प्रतिमाएं जहां थी वहां पे उनको स्थापित करवा दिया जाएगा। लेकिन एक तरफ प्रशासन कह रहा है कि वहाँ पर जो है वापस स्थापित करवा दिया जाएगा और दूसरी तरफ कुछ असामाजिक तत्व हैं जो इस मामले को बिगाड़ना चाहते हैं। अभी सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसकी पुष्टि तो मैं नहीं करता, लेकिन उसके अंदर कुछ जैन समाज के संत खड़े हैं और सड़क के ऊपर कुछ गाय के अंग पड़े हैं कटे पटे। वो ये दावा किया जा रहा है कि ये जैन उपाश्रय यानी उनका जो धार्मिक स्थल है उसके पास कुछ असामाजिक तत्वों ने मामले को बिगाड़ने के लिए, माहौल बिगाड़ने के लिए इस तरह की हरकत की है। खैर, उन्होंने जो भी किया हो वो जाने। मैं बात कर रहा हूँ कि क्षत्रिय संगठन जो भी है उन्होंने जैन समाज को समर्थन क्यों दिया, जबकि जैन समाज ने तो समर्थन मांगा ही नहीं, उसके बावजूद क्षत्रिय संगठन उनके पक्ष में क्यों उतरे। दरअसल इसके पीछे जो वजह है, जैसे कि रामराज्य मिशन के राजऋषि राजेंद्र सिंह नरूका ने अपने फेसबुक वाल के ऊपर लिखा कि जितने भी जैन समाज के तीर्थंकर है वो क्षत्रिय ही हैं और जैन समाज के जो साधु हैं, संत हैं, वो हमेशा चाहे उनके प्रवचन हो, उनके उद्बोधन हो, उनके भाषण हो, जहाँ भी उन, उन्होंने बोलना होता है तो वो क्षत्रिय समाज की प्रशंसा करते हैं। और यही एक क्षत्रिय समाज का उनके साथ लगाव है कि जब वो सम्मान करते हैं तो उनके असम्मान बचाने के लिए क्षत्रिय समाज के जो संगठन है वो मैदान के अंदर उतर गए। अब बात आती है आजकल सोशल मीडिया की। मैं देखता हूँ कि सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे लोग हैं जो अपने आप को श्रेष्ठ साबित करने के लिए, यानी अपनी जाति, धर्म या अपने संप्रदाय को श्रेष्ठ बताने के लिए दूसरे को नीचा दिखाते हैं, जबकि जैन ऐसा नहीं करते। जैन समाज के लोग सभी को के लिए सम्मान रखते हैं और और ख़ासकर जो क्षत्रिय समाज है उनको हमेशा वो सम्मान देते हैं। उनकी मैंने कभी भी किसी जैन की प्रतिकूल टिप्पणी आज तक नहीं देखी और इसी का उसी का कारण है कि आज उनके सम्मान के लिए क्षत्रिय संगठन मैदान के अंदर है। तो मेरा आपसे कहने का मतलब यह है कि आप अपनी जाति को, अपने संप्रदाय को, अपने धर्म को श्रेष्ठ बताएं, आप अपने बारे में लिखिए, दूसरे को नीचा दिखाने की, उनको बुरा दिखाने की कोशिश ना करें। ऐसा कभी भी कोई काम नहीं करें कि दूसरे को नीचा देखना पड़े।
और क्योंकि जिस दिन आपके ऊपर या आपके सम्मान के ऊपर कोई बात आएगी तो फिर आपका साथ कोई नहीं देगा। आज जैन समाज क्षत्रिय समाज का सम्मान करता है, तो जैन समाज के सम्मान की खातिर, उनके स्वाभिमान की रक्षा के लिए क्षत्रिय संगठन मैदान के अंदर हैं, क्षत्रिय युवा उद्वेलित हैं और किसी भी हद तक जैन समाज के साथ जाने के लिए तैयार है। अब देखते हैं कि आगे प्रशासन क्या करता है, क्योंकि असामाजिक तत्व कुछ हैं जो नहीं चाहते कि मामला सुधरे, लेकिन हमें उम्मीद है कि प्रशासन समय के ऊपर मामले को काबू लेगा और ये पटाक्षेप कर देगा ताकि देश के अंदर किसी तरह का माहौल नहीं बिगड़े, किसी तरह का माहौल नहीं बिगड़े और आपस के अंदर जो सामाजिक सौहार्द और प्रेम भाईचारा ये है वो बना रहे। धन्यवाद।